हेलो my dear ones, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ एंग्जाइटी के ट्रिगर्स के बारे में। क्यों हमारे दिमाग में कुछ ट्रिगर सेट हो जाते हैं और फिर अगर वो ट्रिगर सेट हो गए तो फिर वो ट्रिगर कैसे पावरफुल होते रहते हैं, क्या-क्या गलतियाँ होती रहती हैं, मैं सब आपको समझाऊंगी। एक केस का एग्जाम्पल भी दूंगी ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए और वो गलतियाँ आप बंद कर कर अपने ट्रिगर्स को फ्यूज़ करते हैं और फिर उन ट्रिगर्स के मौजूद होने पर भी आप हंसी खुशी अपने जीवन को अच्छे से जिएं। इस वीडियो को लास्ट तक देखना है। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और आप ऐप को डाउनलोड कर लें, क्योंकि उसमें आप breathing exercises, meditation, affirmations आपको मिलेंगी। आप उन सबको प्रैक्टिस करेंगे तो आप बहुत जल्दी पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं आज ट्रिगर्स के बारे में। ये जो ट्रिगर्स होते हैं, यानी कि ट्रिगर किसी भी चीज़ को एक्टिवेट कर देने वाली चीज़ है ना, जैसे आपके घर में स्विच बोर्ड भी होते हैं तो फ़ैन का, ट्यूबलाइट का अलग-अलग होता है और आप जैसे उसे ट्रिगर करते हैं, प्रेस करते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है कि वो चीज़ चालू हो जाती है। तो ऐसे ही हमारे अंदर बहुत सारे ट्रिगर्स होते हैं, क्योंकि हमारा माइंड क्या करता है, एसोसिएशंस बनाता है, वो लिंक मेमोरी है हमारी, तो वो सब कुछ चीज़ लिंक होती है, उसके एसोसिएशंस, कनेक्शंस बनते हैं। तो हमारे माइंड में कुछ ऐसे ट्रिगर सेट हो जाते हैं जिससे कुछ नेगेटिव जुड़ जाता है। तो ये ट्रिगर का क्या मतलब होता है? ट्रिगर का मतलब होता है कनेक्टर। अब ये कनेक्टर होता है तो ये किस किस तरीके का हो सकता है? ये विजुअल भी हो सकता है, यानी कि जो हमें दिखाई पड़े। ये ऑडिटरी भी हो सकता है, यानी कि जिसे हम सुनते हैं। और ये काइनेस्थेटिक भी हो सकता है, यानी कि हम स्मेल भी कर सकते हैं, टेस्ट भी कर सकते हैं, टच भी कर सकते हैं, यानी कि आपकी किसी भी फीलिंग से रिलेटेड। तो आपके अंदर पांचों सेंसेस के कोई भी ट्रिगर हो सकते हैं जो आपको किसी चीज़ से कनेक्ट कर दें। अब देखिए, जैसे हम भारतवासी हैं, हम भारत का झंडा देखते हैं तो ऑटोमेटिकली हम अपने देश का जब झंडा देखते हैं तो हमारे अंदर भक्ति की भावनाएं आ जाती हैं, सम्मान की भावनाएं आ जाती हैं। उस वक्त हम कॉन्शियसली नहीं सोचते कि हमारे देश का झंडा है और हमें इस तरीके से प्राउड फील करना चाहिए, नहीं, वो अपने आप आ जाती है। क्यों? क्योंकि उस देश के झंडे से हमारी ये भावनाएं जुड़ी हुई हैं। तो ट्रिगर्स ऐसे होते हैं कनेक्टर्स, यानी कि उसके साथ ऑटोमेटिकली कुछ ना कुछ जो जुड़ा हुआ होता है वो अपने आप आ जाता है। अब जिस भी इंसान को कोई भी ऐसा ट्रिगर उसके दिमाग में सेट हो गया है और वो जब भी उस ट्रिगर से एक्सपोज होता है, यानी कि उसके सामने आता है, वो किसी भी रूप में, चाहे वो देखे, सुने, कुछ भी या कुछ उसके अंदर फीलिंग आए, तो अब क्या होता है, उससे जुड़ा हुआ या तो उसका कोई बिलीफ होता है या फिर उससे एसोसिएटेड उसका बिहेवियर एकदम से आता है। या तो उसके दिमाग में थॉट के लेवल पर कुछ आएगा या बॉडी के लेवल पर कुछ भी उसके अंदर फीलिंग या बिहेवियर ऐसा आएगा।
तो वो कुछ भी आ सकता है। अब बिहेवियर आ रहा है तो उसका मतलब ये नहीं कि उसके पीछे उसका कोई बिलीफ नहीं होगा, या बिलीफ है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उससे आगे कुछ उससे जुड़ा हुआ कोई बिहेवियर नहीं होगा, लेकिन पहले कुछ भी रिफ्लेक्ट हो सकता है। तो अभी आप ट्रिगर को अच्छी तरह से समझ गए हैं। तो हमारे साथ क्या होता है कि ट्रिगर है, फिर हमारे अंदर बिलीफ आए, तो अब हमें कुछ भी उससे जुड़ा हुआ बिलीफ होता है तो हमें उसका मेटा बिलीफ, मेटा का मतलब होता है बियॉन्ड, यानी कि उसके पीछे की जो लेयर होती है वो क्या है। क्योंकि कोई भी बिलीफ सेट हुआ तो उसके पीछे क्या है, कुछ पास्ट एक्सपीरियंसेस हो सकते हैं, कुछ बहुत स्ट्रॉन्ग रेफरेंसेस हो सकते हैं, कुछ ना कुछ आपने ऐसी इंटरप्रिटेशंस निकाल रखी हैं ना, अपनी कुछ ऐसी परसेप्शंस बना रखी हैं, आपकी धारणाएँ ऐसी होती हैं जिसकी वजह से ऐसा होता है। फिर या आपका कुछ ट्रिगर से जुड़ा हुआ बिहेवियर है तो वो मेंटल भी हो सकता है, दिमाग में कुछ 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 चल रहा है, आपकी चेन बन रही है, या आपका कोई फिजिकल बिहेवियर भी हो सकता है जो दूसरे लोगों को शो होता है। तो इनमें से कुछ भी होगा तो अब आपके अंदर जब भी कोई ऐसा ट्रिगर जो नेगेटिव ट्रिगर है, हमारे अंदर पॉजिटिव ट्रिगर भी होते हैं, ऐसा नहीं है कि नेगेटिव ही होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं। ऐसे होते हैं ना, बहुत सारे हमारे ऐसे क्लोज लोग होते हैं, किसी को देखते ही आपके चेहरे पर स्माइल आ जाती है, तो ये क्या है, ये पॉजिटिव ट्रिगर है। तो पॉजिटिव भी होते हैं, लेकिन पॉजिटिव में दिक्कत कहाँ होती है, दिक्कत तो नेगेटिव में होती है। तो नेगेटिव ट्रिगर्स पड़े हुए हों तो चाहे उससे एसोसिएटेड पहले कोई बिलीफ आए या बिहेवियर आए, तो उस सब के मेटा बिलीफ्स हमें देखने पड़ते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। उसको देखने के बाद हम ये समझ जाते हैं कि अच्छा, क्योंकि अगर कोई नेगेटिव ट्रिगर है तो ऑफकोर्स उस ट्रिगर से कोई ना कोई तो फियर जुड़ा हुआ ही होगा ना आपका। तो मेटा बिलीफ्स को अंडरस्टैंड करने से हमें पता चल जाता है कि ये जो फियर है, जो थ्रेट हमें महसूस हो रही है, वो क्यों हो रही है। क्योंकि जब जब भी हमारे को कोई भी फियर, कोई भी थ्रेट ऐसा महसूस होता है तो उस टाइम पर हमारा माइंड सुपर अलर्ट हो जाता है, क्योंकि हमारा माइंड किसी भी डेंजर, थ्रेट के केस में क्या होता है, हाइपर अलर्ट हो जाता है, क्योंकि हमारा ब्रेन क्या है, सर्वाइवल स्ट्रैटेजी पर चलता है। तो जब भी कोई भी फियर, कोई भी थ्रेट होता है, क्योंकि नेगेटिव ट्रिगर के केस में ये होगा ही, तो हमारे यहाँ पर फाइट फ्लाइट फ्रीज मैकेनिज्म जो है स्टार्ट हो जाता है। ये क्या है, ये आप जानते हैं, ये डिफेंस मैकेनिज्म है और ये ऑटोमेटिकली स्टार्ट होता है। कॉन्शियस माइंड की परमिशन नहीं लेता सबकॉन्शियस इसे स्टार्ट करते वक्त, ये सबकॉन्शियसली अपने आप होता है। आप या तो फेस करो सिचुएशन को, भाग जाओ या सरेंडर कर दो, कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि हर हाल में अपने आप को बचाना है, चाहे वो बचाओ किसी भी तरीके से, ये ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाता है। अब प्रॉब्लम कहाँ आती है? प्रॉब्लम वहाँ आती है कि जब ये अंदर अंदर बहुत डर लग रहा होता है, थ्रेट हो रही होती है, और आप उस सिचुएशन को अगर देखिए उसे फाइट करते हैं, उसे लड़ते हैं, यानी कि आप क्या कर रहे हैं, उसे फेस कर रहे हैं। अगर आप उसे फेस कर रहे हैं तो हर बार आपका जो ट्रिगर है वो क्या होगा, इस ट्रिगर पे अटैक होगा और ये ट्रिगर अटैक होने की वजह से वीक पड़ता चला जाएगा। यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, वीक पड़ जाएगा ट्रिगर।
कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन अगर आप फ्लाइट या फ्रीज में से कुछ भी इस तरीके से कर रहे हैं, हालात के हाथ पर बिल्कुल सरेंडर कर रहे हैं या फिर आप भाग रहे हैं उससे, तो यहाँ पर क्या होगा, आपकी Overthinking वरी की चेन बन जाएगी। क्योंकि हमारा माइंड कनेक्शंस बनाता है, एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, चीज़ों को लिंक करता रहता है, उनके ऐसे कनेक्शंस बनाता रहता है, उनको एसोसिएट करता रहता है, जोड़ता रहता है। तो अब एक वरी की चेन बन जाएगी, आपको Overthinking डेवलप हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको एंग्जाइटी होगी, सोमेटाइजेशन हो जाएगा। सोमा का मतलब होता है हमारी बॉडी, यानी कि उसका बॉडी पर असर आ जाएगा, क्योंकि बॉडी और माइंड बहुत ज़्यादा एक दूसरे से क्लोजली लिंक्ड होते हैं। अब वो क्लोजली लिंक्ड होते हैं, यहाँ पर क्या होगा, जब आपकी एंग्जाइटी और बढ़ जाएगी, बॉडी पर भी वो आएगा, तो ऑफकोर्स आदमी क्या करता है, अवॉइड करना चाहता है या फिर कुछ कंपल्शंस उसको जो उसको रिलीफ दे देते हैं टेम्परेरी, वो करने लग जाता है। इससे प्रॉब्लम का और रीइंफोर्समेंट हो जाता है और फिर ट्रिगर जो होता है वो आपका और स्ट्रांग बन जाता है। अब ज़रा केस का एग्जाम्पल समझ लेते हैं। ये एक लड़की है, इसकी नई नई शादी हुई। अब नई नई शादी हुई तो शादी के बाद हस्बैंड के साथ क्लोजनेस बढ़ानी है। तो फर्स्ट नाइट पर ही क्या हुआ कि जब हस्बैंड ने पास आने की कोशिश की तो इसका रोना शुरू हो गया, बहुत ज़्यादा घबरा गई। अब हस्बैंड ने इस बात को समझा कि हो सकता है कि भाई डर रही हो, कई बार ऐसे होता है ना, लड़कियां सेंसिटिव होती हैं, डरी हुई होती हैं, तो हस्बैंड ने बहुत कोऑपरेट किया और आराम से उसको थोड़ा रिलैक्स किया कि कोई बात नहीं, रिलैक्स, आराम से हम बात भी कर सकते हैं। तो वो सिचुएशन संभल गई। अब उसको सिचुएशन संभल गई, लेकिन एक दिन संभलती। अब नेक्स्ट डे आदमी सोचेगा कि चलो भाई अभी शादी को टाइम हो गया है, है ना, एक दिन हो गया है, तो अभी आज फिर से वो क्लोज होने की कोशिश करे, लेकिन फिर से वो घबराहट, रोना आया। अब ये बात हस्बैंड को बड़ी अजीब सी लगी कि अभी दिन भर बिल्कुल ठीक रही, हंस रही थी, बोल रही थी, खा पी रही थी, सब कुछ है, लेकिन जैसे ही मैं क्लोज आने की कोशिश करता हूँ तो ही रोना और घबराहट क्यों चालू हो जाती है। तो उसने बड़े प्यार से पूछा, भाई कोई बात है, मन में डर है, कुछ इस तरीके से लग रहा है। तो उसने रोते रोते बोला, हाँ मुझे बहुत डर लग रहा है, मुझे नहीं क्लोज आना है, मुझे ऐसे सब नहीं करना है, और इसमें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है और लेडीज़ को इतनी तकलीफ़ होती है कि उनकी मौत भी हो सकती है। अब जैसे ही हस्बैंड ने ये सुना तो उसे लगा कि ठीक है ना, कुछ सुन वुन लिया होगा इस तरीके से बातें कहीं से, किसी ने डरा वरा दिया होगा या ऐसे कुछ, तो उसने समझाने की बहुत कोशिश करी, लेकिन वो मन में डर उस लड़की के इतना ज़्यादा था कि उसे हस्बैंड की समझाई हुई बात या जितना प्यार से वो हैंडल कर रहा था उसे कुछ समझ में नहीं आ रही थी, और वो बहुत ज़्यादा और ज़्यादा रोने लगी, सांसें उसकी तेज़ चलने लगी, घबराने लगी, बहुत ज़्यादा, इतना ज़्यादा घबरा गई कि अपने डिफेंस में उसने हस्बैंड को पुश भी कर दिया। अब ये बात थोड़ी सी बढ़ गई। अब ये बात बढ़ गई तो हस्बैंड भी मूड ऑफ हो गया। इस तरीके से हफ्ता दस दिन समझाते समझाते, कभी लड़ते झगड़ते निकल गया। लेकिन जब वो लड़की समझ ही नहीं रही थी तो अब हस्बैंड को भी समझ में आ गया कि ये समझाने के लेवल की बात नहीं है कि मैं समझाऊं और बात सॉल्व हो जाए, ये तो ज़रूर इसके अंदर कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ये सब है। और उसको और तरह तरह के डाउट भी होने लगे कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ज़बरदस्ती शादी हो गई है, मुझे पसंद नहीं करती है, नाटक कर रही है वगैरह वगैरह, इस तरीके के भी उसके मन में डाउट हो गए। कहते कहते ये बात फैमिली के सामने आ गई कि इस तरीके से बात है। अब जब वो फैमिली के सामने आ गई तो लड़की के पेरेंट्स भी इस बात से अनजान थे कि हमारी बेटी को इस तरीके का कोई फियर है। तो उनके लिए भी बड़ा ही एक तरीके से शॉकिंग बात थी कि इस तरीके से कि क्या बात है ऐसे। तो उन्होंने भी पूछा, तो जब उसने पूछा, उसने बोला मुझे बस डर लगता है, मुझे नहीं जाना क्लोज, मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं फिज़िकल रिलेशन मैंने बनाए तो मैं नहीं सह पाऊँगी और मेरे को कुछ हो जाएगा। अब ये बहुत फियर था, तो अब ये फियर है, डॉक्टर को दिखाया गया है ना, अब बात की गई तो डॉक्टर ने चेकअप किया, सब कुछ ठीक था, उससे बात की तो ऐसा कुछ खास उसने उस डॉक्टर को, गायनी को बताया नहीं। तो गायनी ने बोला कि सब कुछ ठीक है और आप ट्राई करो, कोशिश करो, इस तरीके से समझाया, समझा बुझा कर पेरेंट्स ने भेज दिया। लेकिन वो डर वहाँ का वहीं खड़ा हुआ। जैसे ही वो उस सिचुएशन में जाती थी उसको तुरंत ट्रिगर हो जाता था। मतलब वहाँ पर जैसे ही हस्बैंड क्लोज आने को होता था वो उसका क्या था, ट्रिगर था, और एकदम से उसका फियर एक्टिवेट हो जाता था। बाकी वो बिल्कुल नॉर्मल रहती थी, पूरा दिन हंसी खुशी, खाना पीना नॉर्मल, बस एक नॉर्मल एक वरी उसके अंदर चलती थी कि वो सिचुएशन ना आए, वो सिचुएशन आएगी तो क्या होगा। अदरवाइज बाकी एक्टिविटीज़ सब कुछ नॉर्मल थी। अगर उस चीज़ के लिए प्रेशराइज ना किया जाए या ऐसा सिचुएशन को अवॉइड ही कर दिया जाए तो उसको कोई कहेगा भी नहीं कि कोई प्रॉब्लम थी। तो सब कुछ वो ठीक था, लेकिन फिर भी बात नहीं बनी। तो अब ये हुआ कि चलो भाई, किसी ने सलाह दी कि आप Psychologist को दिखाओ, तब जाकर होगा। तो इस तरीके से जब मेरे सामने ये केस आया तो उससे बात करने के बाद पता चला कि जैसे ही उसका हस्बैंड उसके क्लोज आने की कोशिश करता है तो तुरंत उसको कुछ बातें याद आने लगती हैं, उसके दिमाग में वो बातें घूमने लग जाती हैं जिसको उसने किसी से शेयर नहीं किया था। और वो बातें थी कि उसकी कज़न और भाभी मिलकर शादी से कुछ महीने पहले ये सब अपने अपने एक्सपीरियंस शेयर कर रही थी, शादी, फर्स्ट नाइट, सुहागरात वगैरह को लेकर इस तरीके के वो अपने अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कर रही थी। तो उसमें उसकी भाभी ने इस तरीके से बोला कि ये बहुत ही पेनफुल होता है और अगर आप किसी से इमोशनली कनेक्ट ना हो तो उस चीज़ को हैंडल करना और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। हस्बैंड कई बार अपने फीलिंग्स के चक्कर में इल ट्रीट भी कर देते हैं, वो नहीं ध्यान देते, आप कितना भी रो लो, चीख लो, चिल्ला लो, उसको भी इंजॉयमेंट मान लिया जाता है कि अगर आप शाउट कर रहे हो पेन से तो वो सोचता है कि आप इंजॉय कर रहे हो और इसलिए आप शाउट कर रहे हो, तो बड़ा मिस इंटरप्रिटेशन कर लिया जाता है और बहुत ही ज़्यादा पेनफुल प्रोसीजर हो जाता है। इस तरीके से ऐसे कर करके नॉर्मल बातचीत कर रहे थे। अब वो जो लड़की सुन रही थी उसके दिमाग ने इन सब चीज़ों की इंटरप्रिटेशन इस तरीके से निकाली कि शायद हर हस्बैंड ही ऐसा होता है कि वो इल ट्रीट कर लेगा अपनी वाइफ को, या वो नहीं समझेगा कि ये कब पेन या ये कब प्लेजर वाली बात है, कि बिल्कुल ही ऐसा मान लिया कि उसके साथ भी जैसे इसी तरीके का treatment हो जाएगा। अब हर इंसान अपने अपने एक्सपीरियंस शेयर करता है, अब ज़रूरी थोड़ा ना है कि किसी के साथ किसी एक पर्टिकुलर तरीके का एक्सपीरियंस रहा तो वो जनरलाइज सभी के साथ ऐसा रहेगा या सभी को एक जैसा पेन होगा या सभी का हस्बैंड नॉन कोऑपरेटिव होगा, ऐसा तो हो नहीं सकता। लेकिन उसने सब कुछ चीज़ ऐसे मान लिया सुन सुनाकर कि ये मेरे साथ ही हो जाएगा। और इसी तरीके की कुछ वीडियोस वगैरह देख ली और ये सब चीज़ें हैं। तो अब आप समझ ही रहे होंगे कि वीडियोस में तो क्या-क्या हैवानियत भी दिखा देते हैं, क्या-क्या सब कुछ उल्टा-पुल्टा दिखा देते हैं। तो उसके मन में वो डर बैठ गया कि ये सब तो बहुत ही ज़्यादा झंझट का और पेनफुल प्रोसीजर होता है और मुझे तो इस चक्कर में पड़ना ही नहीं है। तो वहाँ पर वो सब चीज़ें उसके अंदर ऐसे फ्लैशबैक्स आने स्टार्ट हो जाते थे, वो सारी चीज़ें याद आनी शुरू हो जाती थी और वो डर इतना ज़्यादा बढ़ जाता था क्योंकि जब भी, अब देखो ना मेटा बिलीफ्स क्या पड़े हुए थे यहाँ पर, तो उसको क्या था, बिलीव क्या था उसका कि अगर मैंने सेक्सुअल रिलेशनशिप में मैं गई तो मुझे इतना पेन होगा कि मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी और मेरी डेथ भी हो सकती है। उसके पीछे जो सारे मेटा बिलीफ्स थे वो सारे रेफरेंसेस अभी मैंने आपको बताए, जो उसके कज़न और भाभी का बात थी, जो वीडियोस के रेफरेंसेस थे। अब यहाँ से उसके अंदर ये जो फियर एक्टिव हो जाता था तो फाइट फ्लाइट फ्रीज मैकेनिज्म, जो डिफेंस मैकेनिज्म है वो ऑन हो जाता था और वो क्या करती थी, उससे एस्केप ले रही थी, जैसे कि ये सिचुएशन को कभी फेस ही नहीं करना पड़ेगा। वो इस बात से भी अनजान थी कि अगर ये उसने फेस नहीं किया और अपने आप को ठीक नहीं किया तो बहुत सारे इसके नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस आ सकते हैं, जैसे कि उसकी शादी ही टूट जाए, और चलो शादी चलती भी रही तो वो भी जो फिज़िकल लेवल का प्लेजर है उससे वंचित रह सकती है, वो अपना परिवार को आगे कैसे बढ़ाएगी। तो बहुत सारे नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस इसके जो थे वो फियर देखने नहीं दे रहा था। फियर इतना ज़्यादा बढ़ जाता था उसके अंदर कि बस उसको एक एस्केप ही लगता था कि मुझे बचाना है। जो कॉन्शियसली माँ बाप समझा रहे हैं या फिर हस्बैंड समझा रहा है, कुछ भी है, तो जब भी बहुत ज़्यादा फियर होता है उस टाइम पर हमारा जो माइंड है जो सर्वाइवल की थ्रेट्स के लिए इस तरीके से डील कर रहा होता है तो वो कॉन्शियस कंट्रोल से बाहर हो जाता है। वहाँ पर डायरेक्टली कुछ भी समझाने से एकदम से असर नहीं आता है। तो वहाँ पर उसके साथ वही सब हो रहा था। तो फियर इतना ज़्यादा बढ़ने की वजह से अब क्या था, उसको एंग्जाइटी होने लगती थी, ब्रेथलेसनेस फील होने लग जाती थी, वो बार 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 वॉशरूम जाती थी घंटों घंटों तक। अब उसको ये था कि मैं थोड़ा वॉशरूम में जाकर बैठ जाऊँ ना, प्रेशर फील होता रहता था। वो एंग्जाइटी की वजह से प्रेशर फील होता रहता था। ऐसा नहीं है कि उसको बार बार कोई यूरिन आ रहा है या फिर पॉटी का प्रेशर आ रहा है, उसको बस वो एंग्जाइटी हो रही थी, इस वजह से वो फिर बाथरूम में जाकर बैठ जाती थी। एक तरीके का एस्केप कि मैं अच्छा खासा टाइम पास कर दूँ, फिर हस्बैंड का मूड ऑफ हो जाए और वो आराम से सो जाए। तो वो सब चीज़ों में वो ऐसे टाइम पास कर रही थी। क्या गलती हो रही थी, रीइंफोर्समेंट हो रहा था प्रॉब्लम का और ट्रिगर उसका और स्ट्रांग हो रहा था, मतलब उसका फियर हिलने की बजाय और ज़्यादा और ज़्यादा स्ट्रांग हो रहा था। और इसी तरीके से कुछ महीने खिंचते चले जा रहे थे, सब फ्रस्ट्रेट इरिटेट होना शुरू हो गए थे। तो यहाँ पर गलती क्या है, गलती है एस्केप करना।
जब तक भी आप बचते रहेंगे, जब तक आप अपनी प्रॉब्लम बढ़ाते रहेंगे, और जो भी कुछ आपने सुनी सुनाया है, दूसरे के एक्सपीरियंस से आपने कुछ सुना या आपने कुछ इस तरीके की वीडियोस वगैरह देख ली है, उसको आपने अपने ऊपर जनरलाइज कर लिया। अब जब आपने उसको अपने ऊपर जनरलाइज कर लिया बिना उसको टेस्ट करे, तो आपको कैसे पता चलेगा क्या रियलिटी है? हम सबको कैसे पता चलता है कि ये जो चीज़ दूसरे के लिए सही है, दूसरे के लिए जिस तरीके से हुई है, ये हमारे लिए भी है? जब हम उसको ट्राई करते हैं, एक्सपीरियंस करते हैं। तो यहाँ पर जब आप उसे फेस करने का डिसीजन लेते हैं, तो यहाँ पर फेस करने में आप क्या करते हैं कि जब आप यहाँ पर फेस करने का सोचते हैं तो समझिए, जब भी आप वहाँ से उस सिचुएशन से फाइट करने का सोचते हैं, यानी कि आप फेस कर रहे हैं। जब आप फेस कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे, फेस करने में कोई एक्शन लेंगे। अब एक्शन लेंगे तो एक्शन से क्या आएगा, आपके पास एक्सपीरियंस आएगा। अब जब ये एक्सपीरियंस आएगा तभी आपको पता चलेगा कि जो दूसरे के केस में सही था वो आपके लिए भी सही है या आपके लिए वो है ही नहीं। लेकिन जब तक आप कोई एक्शन नहीं लेंगे, जब तक आप उसे एक्सपीरियंस नहीं करेंगे, बस आप दूसरे की सुनी सुनाई बात जो आपने कहीं देखी सुनी उसे अपने लिए भी सच मानकर बैठ जाएंगे। तो जब आप अपने अंदर केवल दूसरे की जो रियलिटी है उसको अपनी रियलिटी एज्यूम कर कर बैठ जाएंगे, तो फिर आपके दिमाग में जो बैठा हुआ होगा आप उसी तरीके से रिस्पॉन्स आएगा आपके अंदर से, बॉडी के लेवल पर, माइंड के लेवल पर। हम सबकी जर्नी कुछ अलग है, हम सबकी बॉडी अलग तरीके से बिहेव करती है हर सिचुएशन में। ज़रूरी नहीं है कि दूसरे के साथ जो हुआ, दूसरे के सिस्टम ने जिस तरीके से रिस्पॉन्ड किया, आपका भी वैसे ही रिस्पॉन्ड करेगा। आपको अपना एक्सपीरियंस खुद कर कर देखना होता है कि क्या वो चीज़ आपके लिए है या आपके लिए वो चीज़ है ही नहीं। और बिना एक्सपीरियंस करे आपको पता ही नहीं चलेगा, बिना एक्शन लिए आपका ट्रिगर वीक होगा ही नहीं। अब आप एक्शन लेंगे, एक्सपीरियंस करेंगे, तब आपको पता चलेगा कि उस बात का जो आपने सुनी थी उसका कुछ हिस्सा चलो आप पे लागू करता है, तो उसके लिए भी फिर आप सोल्यूशन सोचेंगे। मतलब कोई अगर प्रॉब्लम है, अगर हम उससे केवल डर कर बैठ जाएंगे और अपनी वरी चेन बना लेंगे, तो हमारे दिमाग में एकदम कैटास्ट्रॉफिक नेगेटिव से नेगेटिव चेन बनती चली जाएगी। अब देखो ना उसका क्या था कि वो दर्द, दर्द बर्दाश्त नहीं कर पाएगी और वो मर जाएगी। जबकि सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाने से ऐसे किसी की मौत नहीं होती है। हाँ, किसी के साथ बहुत बुरा ही हो जाए, कोई हैवानियत से किसी का कोई रेप करे या किस, किसी के साथ उस रेप करने के बाद भी कुछ बहुत बुरा कर दे, ऐसे ऐसे बहुत सारे केसेस हमने सबने सुने हैं, तो वहाँ पर उस केस में किसी फीमेल की मौत हो सकती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई भी सेक्सुअल इंटीमेसी से किसी की मौत हो जाएगी। तो वहाँ पर उसका दिमाग कैटास्ट्रॉफिक वे में एकदम से ऐसा सोच रहा था कि उसकी मौत ही हो जाएगी। तो ये वरी के चेन ने बिल्कुल कैटास्ट्रॉफी उसके दिमाग में सेट कर दी थी। और क्योंकि वो इतना ज़्यादा नेगेटिव एक्सट्रीम उसका माइंड उसे इमेजिन कर कर बता रहा था, तो वो ट्राई नहीं करना चाहती थी।
तो जब उसको हैंडल किया गया तो उसको एकदम से ये चीज़ें जो उसके घर वाले भी समझा रहे थे, मेरे बोलने से भी कुछ समझ में आने वाली नहीं थी। तो हमने उसको डिफरेंट तरीके से ट्राई किया। उसको सिर्फ इस बात के लिए ट्राई किया कि जो आपको सुना है आपने, जो भी आपने कहीं देखा है, वो हो सकता है कि सच हो, हो सकता है आपके केस में भी सच हो, लेकिन इस सच को या झूठ को पता लगाने के लिए कुछ बिहेवियरल एक्सपेरिमेंट क्या स्टेप बाय स्टेप आप करने के लिए तैयार हो। मतलब एक्सपोजर इस तरीके से प्लान किया गया कि जिसमें स्टेप बाय स्टेप क्लोजनेस को बढ़ाया गया। तो वहाँ पर क्या होता है, जब आप स्टेप बाय स्टेप किसी चीज़ में एक्शन लेने के लिए बोलते हैं तो एक एक एक्शन में जब कोई इंसान कंफर्टेबल होता चला जाता है तो फिर उसे फाइनल एक्शन लेने के लिए भी बोला जा सकता है। तो अब यहाँ पर जब उसको प्रिपेयर किया गया और उसकी एंजाइटी को, जो सोमेटाइजेशन हो रहा था, इतने बॉडी पे सिम्टम्स आ रहे थे, उस सबको हिप्नोथेरेपी और breathing exercises, meditation की मदद से रिलैक्स करा गया। उसको मेंटल एक्सपोजर्स कराए गए, बार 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 हिप्नोथेरेपी से उसको मेंटल एक्सपोजर्स कराए गए। मतलब उसकी इमेजिनेशन में उसको वो पूरा सेक्सुअल प्रोसेस जो है ना पूरा इमेजिन करना कराया गया। तो वहाँ पर हमारे सबकॉन्शियस माइंड के साथ क्या एक खास बात है कि वो इमेजिनेशन और रियलिटी को एक ही मानता है। अगर इमेजिनेशन में भी आपके साथ कुछ भी आपकी फैंटेसी में आप कुछ क्रिएट कर रहे हैं, जितना आप पांचों सेंसेस को इन्वॉल्व कर कर क्रिएट करते हैं, जितनी विविड आपकी इमेजिनेशन होती है, इमेजिनेशन का मतलब है पांचों सेंसेस को इन्वॉल्व करके कुछ क्रिएट करना, तो उतना ज़्यादा वो आपके सबकॉन्शियस को रियल लगता है। और सबकॉन्शियस के पास जब भी कोई इस तरीके का आप मेंटल एक्सपीरियंस भी दे रहे होते हैं तो वो सेम केमिकल रिएक्शंस देता है जैसे कि रियल एक्सपीरियंस के केस में है। तो उसको मेंटल एक्सपोजर्स हिप्नोथेरेपी के ज़रिए इतने ज़्यादा दिए गए कि उसके अंदर से वो डर कम होने लगा। और जब डर कम होने लगा और उसका माइंड ओपन हो गया सजेशंस के लिए, तो फिर उसको कॉन्शियसली भी काउंसलिंग के ज़रिए भी इन सब चीज़ों के क्लोजनेस के बारे में समझाया गया, रिलेशनशिप के बारे में समझाया गया, क्या मिथ्स होते हैं उन सब चीज़ों को, मिथ्स को दूर किया गया और करते करते उसका माइंडसेट हो गया। और फिर उसको प्रैक्टिकल जब एक्सपोजर के लिए स्टेप्स दिए गए कि किस तरीके से अपने हस्बैंड के क्लोज जाना है एंड ऑल, ये सब स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर दिए गए, तो कुछ ही महीनों में उसके अंदर का जो पूरा इंटेंस फियर था, जो इस बात पर तैयार था कि चाहे मेरा तलाक हो जाए या कुछ भी हो जाए, बस मुझे क्लोज जाना ही नहीं है, इतना ज़्यादा बड़ा फियर था, वो सब फियर गायब हो गया। तो कोई भी फियर अगर किसी के भी अंदर डीप सबकॉन्शियस माइंड में सेट हो जाता है, वो बढ़ता तब तक रहता है जब तक आप किसी भी तरीके से उसे एक्सपोज नहीं करते हो, फेस नहीं करते हो। तो फेस करने के लिए अगर आपको लग रहा है कि आप ये एक्शन रियलिटी में नहीं ले पा रहे हो, तो ये एक्शन आप इमेजिनेशन में भी ले सकते हो।
इमेजिनेशन में एक्शन लेने से भी आपको सेम वही बेनिफिट मिलता है जो रियल एक्शन लेने से मिलता है। और इमेजिनेशन में आप जितने एक्शंस लेते हो, जितना मेंटल एक्सपोजर करते हो, उतना आप स्ट्रॉन्ग अंदर अपनी कंडीशनिंग कर लेते हो कि अब आप उस ट्रिगर के साथ उस पॉजिटिव इमेजिनेशन को आपने जोड़ दिया। तो आपने जोड़ा भी मेंटल एक्सपोजर के लेवल पर ही है, लेकिन सबकॉन्शियस माइंड के साथ क्या खास बात है कि इमेजिनेशन और रियलिटी एक ही है, उसमें डिफरेंस कर ही नहीं पाता। तो अब वहाँ पर उस ट्रिगर के साथ आप कंफर्टेबल होना शुरू हो जाओगे, मतलब आपके अंदर रिकंडीशनिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। और जब आप कई बार मेंटल एक्सपोजर कर लोगे तो आप रियल टाइम उस सिचुएशन में उस ट्रिगर को एक्सपोज करने में बहुत कंफर्टेबल फील करोगे। और जैसे ही आप रियलिटी में भी एक्शंस लोगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि कभी आप इतना सीवियरली अफेक्टेड थे इस प्रॉब्लम से, प्रॉब्लम गायब हो जाएगी। तो ऐसा ही उसके साथ हुआ और अब आराम से अपनी शादी को एंजॉय करने के लिए वो बिल्कुल तैयार है। तो my dear ones, आप भी ऐसे ही अपने किसी भी फियर से पूरी तरीके से बाहर आ सकते हैं। हिप्नोथेरेपी, सीबीटी, ईआरपी इतनी पावरफुल थेरेपीज़ हैं, डीबीटी, ये सारी इतनी ज़्यादा पावरफुल थेरेपीज़ हैं कि आपके अंदर के सिस्टम को पूरा रिकंडीशन कर देती हैं। बस एक गलती से बचना है और वो है एस्केप लेना, क्योंकि जितना आप एस्केप करेंगे, भागेंगे या हालातों के आगे इसे छोड़ देंगे कि अब जो भी हो, ज़िंदगी बर्बाद होती तो होती हो, मुझे करना ही नहीं है, तो वहाँ पर प्रॉब्लम बढ़ा लेंगे। प्रॉब्लम को बढ़ाने में नहीं, घटाने में विश्वास करो, हिम्मत जुटाओ, क्योंकि हर डर के पीछे हिम्मत है। बस आपको पलटना है थोड़ा सा, घूम कर तो देखो, आपके पीछे हिम्मत खड़ी है। ज़रा सा भी प्रयास करोगे डर गायब हो जाएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा और मुझे पूरा विश्वास है कि आप सब लोग बहुत ही हिम्मती हैं, साहसी हैं और मैं हूँ ना आपके साथ। आप प्रयास तो कीजिए, मेरी हर संभव कोशिश है कि आप घर बैठे-बैठे ही पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएं और बिना किसी दवाई के अपने हर डर को जीत कर खुशहाली से ज़िंदगी को जिएं। ऐसे ही मैं आपके लिए कामना करती हूँ कि आप हमेशा स्वस्थ रहें और आपका मंगल ही मंगल हो। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना खास ख्याल रखिए।